मेरे साथ हैं कांग्रेस की वरिष्ठ नेता, पूर्व केंद्रीय मंत्री कुमारी शैलजा जी, जो खुद इस बार सिरसा से लोकसभा चुनाव लड़ रही हैं। बड़े बड़े नाम अब दावा ठोक रहे हैं और वोटिंग के सिर्फ दो चरण बाकी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कुमारी शैलजा जी, आपने समय दिया। मैं देख रहा हूँ चुनाव प्रचार में आप इतना बिजी हैं कि गाड़ी में बात करनी पड़ रही है। <laughs> मैम, क्या उम्मीद है आपको आ, ऐसे समय पर जबकि बीजेपी लगातार क्लेम कर रही है कि वो तो 400 पार करने वाले हैं?
कोई 400 पार का क्लेम इनका हमेशा की तरह हर बात इनकी खोखली हो चुकी है और लोगों में भी अब ये बात बिल्कुल बची नहीं है। हर फेज़ में इनकी फ्रस्ट्रेशन सामने आ रही है, बौखलाहट सामने आ रही है। खुद माननीय प्रधानमंत्री जी जिस तरह के बयान दे रहे हैं अडानी अंबानी के बारे, तो लोगों को लग रहा है कि शायद ये कहीं इन्हें इस चीज़ का है आभास है कि अब इनकी सरकार बनने वाली नहीं है। लोगों का रुझान बहुत अब फ़र्क हो चुका है और हर फेज़ में भारतीय जनता पार्टी आपको कमज़ोर होती नज़र आएगी।
सिरसा में आपको क्या लगता है, आप इतने दिनों से प्रचार कर रही हैं, यहाँ पर समर्थन मिल रहा है वैसा जैसा आपको उम्मीद है?
जी बिल्कुल, बिल्कुल, लोगों का बहुत प्यार और समर्थन मिल रहा है, समर्थन मिल रहा है और प्यार भी मिल रहा है, आशीर् पुराने लोगों से आशीर्वाद भी मिल रहा है।
जो आपके खिलाफ खड़े हैं यहाँ पर, उन्होंने भी कई बार आपका आशीर्वाद लिया होगा, वो भी कभी पार्टी में हुआ करते थे।
अब हाँ <laughs> तो ये बात तो है, लेकिन अब पार्टी छोड़ना, जब पार्टी ने इतना कुछ दिया और तो लोग इस चीज़ का भी आकलन करते हैं।
उनके कैंपेन को भी मैं देख रहा था, हिंदुत्व का भी तड़का है उनके कैंपेन में, राम मंदिर की भी बात कर रहे हैं। आपको लगता है कि उससे कोई ध्रुवीकरण हो सकता है, कोई पोलराइजेशन का नुकसान?
नहीं, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, ना ऐसा कुछ है। और अब देखो विचारधारा रातों रात आप कैसे बदल सकते हैं, तो लोग इस चीज़ को भी पसंद नहीं करते हैं ऐसी बात को।
मैम, आपका एक बयान देखा मैंने 2019 से, मैं भी पूछना चाहूँगा कैसे फ़र्क है। आपका एक बयान देखा, आपने कहा इस बार बालाकोट नहीं है, कहने का मतलब क्या?
जी जी, मतलब ये है कि पिछली बार देखो जो ये हमारे स्टेट्स हैं इनमें एक इम्पैक्ट बालाकोट का था, क्योंकि जिस तरह से एयर स्ट्राइक का राजनीतिकरण भाजपा ने किया उस समय, तो उससे लोगों में एक बात इन्होंने डाली, उसका एक इम्पैक्ट था और वो एक असाधारण सी स्थिति बनी थी उस समय। वरना हार जीत की बात नहीं होती, आप देखिए ना मार्जिन्स कितने ज़्यादा उस समय बन गए थे, तो कुछ एक बहुत बड़ा एक इम्पैक्ट था, उसमें बालाकोट एक मेजर इम्पैक्ट था।
आपको लगता है इस बार ऐसी कोई चुनौती नहीं है? क्यों पूछ रहा हूँ, क्योंकि प्रधानमंत्री, आपने जिक्र किया, प्रधानमंत्री जैसे इश्यूज रेज कर रहे हैं, पूरी भाजपा राम मंदिर का इशू रेज करती है, कांग्रेस को सनातन विरोधी बताती है, आप लोग अगर सत्ता में आए तो बाबरी ताला लगवा देंगे, बुलडोजर चलवा देंगे राम मंदिर पर।
देखिए यही तो बातें हैं ना, ये कब तक चलेंगी इनकी, कब तक लोगों को डराएंगे, कब तक लोगों को धर्म के नाम पर ऐसे बरगलाएंगे और उनको गुमराह करेंगे। यहाँ भी आए थे मुख्यमंत्री यूपी के, और उनके आने से एक दिन पहले यहाँ भी बुलडोज़र और जेसीबी मशीन की रैली निकाली गई, लेकिन लोग ऐसी बात को पसंद नहीं करते और ये सिरसा है, हरियाणा है, हम नहीं ऐसी चीज़ों को बर्दाश्त करते। और क्या दिखाना चाह रहे हैं, गरीबों पर चलाएंगे ये बुलडोज़र? अमीर के घर तो कभी नहीं ढाए हैं आपने। तो
हरियाणा में क्या लगता है मैम आपको इस बार हरियाणा में क्या, क्या आंकड़ा होगा?
हरियाणा में स्थिति बहुत बदल गई है। आंकड़ों पर तो नहीं जाना चाहिए, लेकिन हमें लगता है कि जिस तरह से लोगों में एक नीचे नीचे 2004 की तरह एक फीलिंग आ रही है, तो आप ज़्यादा हैरान मत होइएगा कि 10 सीटों पर भी हम अगर हमारा गठबंधन काबिज़ हो जाए।
दसों सीट पर बीजेपी की सरकार है यहाँ पर, सेंटर में भी और स्टेट में भी।
जी बिल्कुल, बीजेपी की सरकार है, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन हरियाणा सरकार भी बहुत ज़्यादा कमज़ोरी पर है, किसी भी दिन जा सकती है। और जिस तरह की इन्होंने राजनीति की है, केंद्र से भी कोई यहाँ के लोग खुश नहीं है, ना किसान खुश है, ना गरीब खुश है, ना कोई छोटा दुकानदार खुश है। जीएसटी के मामले हैं, आड़तियों के मामले हैं, बेरोज़गारी का मामला है, गरीब की गरीबी, किसान को जो जिस तरह से प्रताड़ित किया गया है, तो केंद्र पर भरोसा रहा नहीं है। पहले एक समय था जब दिखाते थे ये, लेकिन आज ना केंद्र में पर भरोसा रहा और राज्य सरकार तो डांवाडोल हो चुकी है।
प्रधानमंत्री मोदी का एक बयान मैंने अभी देखा, उन्होंने कहा कि आप लोगों की हार की बौखलाहट है, जो आप लोग उनकी नीतियों की, वो जितने वादे कर रहे हैं उनकी सबकी मुखालफत कर रहे हैं।
एक चीज़ हमने देखी है कि जो इनके ऊपर लागू होती है बात, ये भाजपा का एक तरीका है, हाँ, कि जो उन पर लागू होती है बात उसको वो उल्टा हमारे ऊपर या विपक्ष के ऊपर डालने का प्रयास करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मतलब लोग हंस रहे हैं देश में कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने जब कहा अडानी अंबानी टेम्पो भर भर के पैसे कांग्रेस पार्टी को देते, लोग हंस रहे हैं इस बात पे।
वो कह रहे हैं मैं देश में, देश में अब की बार अब चुनकर आए तो किसी गरीब को भूखा नहीं सोने दूंगा।
हाँ नहीं, भूखा तो देश का गरीब वैसे भी सोना नहीं चाहिए, तो अब तक 10 साल में क्यों, क्या कोई भूखा सो रहा है? तो वो बताएं कौन भूखा सो रहे हैं और 10 साल में आपने दिया क्या है उनको, बताएं।
मैम, आप लोगों का अलायंस अरविंद केजरीवाल जी के साथ भी है। आज मैंने उनका बयान देखा, उन्होंने कहा कि पांच चरणों के मतदान के बाद अब क्लियर है कि इंडिया अलायंस 300 से पार है और मोदी जी बाहर जा रहे हैं।
देखो, उनका मैं अपने चुनाव में ज़्यादा बिजी हूँ, मुझे आंकड़ों का तो पता नहीं, लेकिन ये क्लियर नज़र आ रहा है कि गठबंधन अगली सरकार बनाएगा।
ये जो पाकिस्तान का तड़का लग रहा है चुनाव में, अमित शाह कह रहे हैं, हाँ अमित, अमित शाह ने कहा कि राहुल गांधी और अरविंद केजरीवाल के समर्थक सरहद के उस पार हैं, पीओके हमारा है, रोज रोज इस तरह के बयान।
हाँ, तो बिरयानी कौन खाने गया था वहाँ पाकिस्तान में? मुझे नहीं लगता राहुल जी कभी वहाँ बिरयानी खा कर आए हों।
आपको लगता है अननेसेसरी है सब अपने देश के इलेक्शन?
देखो, पोलराइज करने का प्रयास है। अब पाकिस्तान पाकिस्तान इंडिया जैसा इतना बड़ा देश, आज भी आप पाकिस्तान के नाम से डराओगे इतने बड़े देश को और देशवासियों को? आप तो उनके बहादुरी पे वो कर रहे हो सवाल, क्या पाकिस्तान?
मैम और भी एक बयान है उसको वो भी आपको बताता हूँ। कैलाश विजयवर्गीय जी ने कहा मतदान के आंकड़ों को सामने रख करके कि महाराष्ट्र छत्रपति शिवाजी जी का जो स्टेट वहाँ पर मतदान कम और रोहिंग्या घुसपैठियों वाला स्टेट बंगाल वहाँ मतदान ज़्यादा।
अब देखो, फिर वही बात है, ये तो आप बता दीजिए कि महाराष्ट्र में जिस तरह की स्थिति पैदा हुई है, खरीद फरोख्त, हॉर्स ट्रेडिंग, मतलब आपने राजनीति का जो स्तर वहाँ पर ले आए हैं महाराष्ट्र में, वो सबके सामने है। और जहाँ तक कि बंगाल की बात है तो बंगाल के लोग बताएंगे आगे कि क्या, किस तरफ वो जाना चाहते।
हरियाणा में मैम यहाँ सिरसा में कौन से कोर मुद्दे हैं जिसको आपको लगता है कि ये जैसे आपने कहा पोलराइज नहीं होगा, कौन से इश्यूज फिर यहाँ पर प्रेवेलेंट हैं?
हाँ, लोकल इश्यूज बहुत हैं। एक तो किसान, किसान की बात है, एक गरीबी की बात है, डिस्पैरिटी बढ़ रही है, गरीब गरीब हो रहा है, काम मिल नहीं रहा, और एक बहुत यहाँ का मुद्दा है नशे का, पदार्थों का, तो चिट्टा जिसको बोलते हैं। तो सरकार, ऐसे लगता है कि सरकार ने या तो ध्यान नहीं दिया या फिर कहीं किसी लेवल पे कोई मिली भगत होगी, वरना इतना व्यापक रूप से पदार्थों का अवेलेबल होना, जहाँ मैं जाती हूँ लेडीज़ बहुत रोती हैं इसके बारे में कि कुछ करो कुछ करो। तो शायद ये ऊपर आप लोग नहीं देख पाते होंगे, लेकिन नीचे नीचे ये बहुत बहुत लोगों में इस चीज़ का नाराज़गी और रोष है।
अंडर अंडर करंट है आपको लगता है? मैम एक मुस्लिम आरक्षण का जो मुद्दा है उसको लेकर के पुराने वीडियोस राहुल गांधी जी के निकाल करके और उस पर कांग्रेस को घेरने की बड़ी कोशिश सीधे प्रधानमंत्री भी करते हैं।
हाँ, करेंगे, क्योंकि कुछ और इनके पास, जैसे मैंने कहा ना, पोलराइज हिंदू मुस्लिम, इसके अलावा इनका कुछ एजेंडा भी नहीं है और ना इनके पास कोई इश्यू है। भाई 10 साल की अपनी कारगुजारी बताओ ना, 20 करोड़ नौकरियां दी क्या आपने? चालीस चालीस हज़ार नौकरियों के आप जब माननीय प्रधानमंत्री जी पकड़ा रहे हैं, 20 करोड़ नौकरियां बताइए कहाँ गई? महंगाई क्यों इतनी बढ़ गई? बहनों की आंखों से आंसू आप हटाना चाहते थे तो क्यों हज़ार पार हो गया सिलेंडर?
मैम देश और आपका स्टेट हरियाणा क्या इन मुद्दों पे वोट डालेगा? आप कॉन्फिडेंट हैं?
बिल्कुल डालेगा, बिल्कुल डालेगा, क्योंकि असली मुद्दों को जब आप उनके ऊपर इस तरह से दूसरी बात थोपना चाहो तो ये बात कब तक चलेगी? हर बार तो आप नहीं कर सकते ना एक बात को। मंदिर आपने इनॉग्रेट किया, पूरा हुआ ही नहीं था मंदिर, और जाके आप इलेक्शन के लिए, ये तो आप एजेंडा करने की कोशिश कर रहे हो ना ऑपोजिशन, और हम तो नहीं कर रहे। मंदिर इनॉग्रेट तो आप करके आए हो, जबकि वो पूरा हुआ ही नहीं है, तो चुनाव को नज़र में रखते हुए किया। तो इस तरह की चीज़ें जब आप लाते हो तो एक बार, दो बार, कितनी बार चलेंगे?
इंडिया अलायंस आपको लगता है इस बार एनडीए को रोकने में कामयाब हो सकेगा? कोई एक आपको लगता है कि इतने आंकड़े कम से कम इंडिया अलायंस लाएगा कि सरकार बन जाएगी?
जी बिल्कुल, बिल्कुल। इंडिया अलायंस स्ट्रांग होता जा रहा है और हमें लगता है कि सातवें चरण के बाद स्थिति में हम होंगे।
आप चाहेंगे राहुल गांधी प्रधानमंत्री बने?
देखिए, मेरे नेता हैं, क्यों नहीं चाहूँगी, राहुल गांधी बनने चाहिए प्रधानमंत्री। मैं कांग्रेस की कैंडिडेट हूँ, मेरी पार्टी कांग्रेस है, मेरे नेता राहुल गांधी हैं, राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनने चाहिए।
ये तो आपने बिल्कुल स्पष्ट बात कह दी। आ, मैं एक सवाल और पूछना चाहता हूँ मैम कि अभी आपने देखा होगा एक कंट्रोवर्सी उड़ीसा में, हालांकि यहाँ से रिलेटेड नहीं है, संबित पात्रा साहब ने कह दिया, अब वो माफ़ी मांग रहे हैं, माफ़ी मांगी उन्होंने, लेकिन उन्होंने कह दिया कि भगवान जगन्नाथ भी प्रधानमंत्री मोदी के भक्त हैं।
हाँ, क्योंकि ये पूजते हैं ना, इनको पता है कि इनको पार्टी में सर्वाइव करने के लिए मोदी भक्त होना पड़ेगा, राम भक्त होने की ज़रूरत नहीं है। राम भक्त बाकी देश हो जाए, लेकिन इनको तो मोदी भक्त ही होना पड़ेगा। तो वो अब सामने आ रही है ना असलियत इनकी, दिख रहा है। देश को तो गुमराह करना है, देश को ऐसे कैसे आप बेवकूफ़ कब तक बना सकते हैं।
बस एक आखिरी सवाल मैम, आज हमने देखा कि आ, कल से ही वायलेंस, इनफैक्ट कल वोटिंग हो रही थी छपरा जो बिहार स्टेट में, सारण में, वहाँ बाकायदा बूथ पर बहुत लड़ाई झगड़ा, रोहिणी आचार्य ने आरोप लगाया कि बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने उन पर जानलेवा हमला करने की कोशिश की, आज सुबह गोलियां चली, आरजेडी के एक कार्यकर्ता की मौत हो गई। इस पर आपका क्या?
डर रहे हैं ना सत्ता खोने से, डर रहे हैं ये लोग, और इसलिए इस तरह की। और इलेक्शन कमीशन क्या कर रहा है हमारे समझ में नहीं आता। इलेक्शन कमीशन क्यों नहीं इन चीज़ों को देख रहा है, क्यों नहीं उनको संवेदनशील? आपने सात चरण में देश का इलेक्शन को बांटा है, तो क्या हो रहा है पता चले।
आपको लगता है इस पर स्ट्रिक्ट कार्रवाई इलेक्शन कमीशन को करनी चाहिए?
बिल्कुल सबको करनी चाहिए। ये तो मतलब कैसे भी हो इस तरह की वायलेंस, इसका मतलब आप फ्री और फेयर इलेक्शन में विश्वास नहीं रखते।
मैम, मैंने कहा था आखिरी सवाल, लेकिन आप इतनी सीनियर लीडर है कि आपसे एक और राय ज़रूर जानना चाहूँगा। चुनाव ख़त्म होने के बाद क्या आपको लगता है कि ममता बनर्जी, मायावती जी, इनको भी बीजेपी को रोकने के लिए आप लोगों के साथ आना चाहिए?
समय बताएगा, लेकिन देखो एक एजेंडा जब है, भाजपा का जो एजेंडा देश के लिए है वो देश के हित में नहीं है, तो इनको सबको सोचना चाहिए। बिल्कुल।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। कुमारी शैलजा जी जो सिरसा से चुनाव लड़ रही हैं, पूरी उम्मीद है, उनका कहना है कि यहाँ से चुनाव जीतेंगी और इस बात को लेकर के कॉन्फिडेंट हैं कि इस बार कोर मुद्दों पर लोग वोट डालेंगे और एनडीए को रोकने में इंडिया अलायंस कामयाब हो सकेगा।